किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। किसान भाइयों, आलू की फसल जब 30-35 दिन के आसपास होती है, इस समय आलू की फसल में आपको एक ज़रूरी काम करना होता है। अगर आप यह काम समय पर कर लेते हैं तो इससे शुरुआत में आलू का वानस्पतिक विकास अच्छे से होता है, फसल में पीलापन भी नहीं आता है, पौधा एकदम स्वस्थ रहता है, अच्छे से ग्रोथ करता है। साथ ही आलू की फसल में कोई बीमारी का प्रकोप नहीं होता है, आलू की जड़ों का विकास बेहतर होता है, जिससे जड़ें ज़मीन के अंदर गहराई तक जाती है। आलू में एक काम करना है, कई सारे फायदे आपको मिल जाएँगे। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखिए। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तुरंत आप तक जानकारी पहुँच सके। किसान भाइयों, अधिकतर क्षेत्रों में किसान भाई आलू की बुवाई कर चुके हैं, वहीं कुछ क्षेत्रों में अब आलू की बुवाई का कार्य प्रगति पर चल रहा है। जब आलू की फसल 30 दिन के आसपास की स्टेज में आती है, इस समय केवल फसल में ज़रूरी होता है कि फसल हरी भरी बनी रहे, अच्छे से बढ़वार करती रहे और आलू की जड़ों का विकास अच्छे से हो, ताकि जो कंद बनता है उसका विकास अच्छे से हो सके। तो इसलिए आपको इस समय आलू में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति करना होती है। नाइट्रोजन एक प्रकार से फसल की वानस्पतिक विकास में मदद करती है, पौधे की ग्रोथ को बढ़ाती है। फास्फोरस जड़ों का विकास करने में मदद प्रदान करता है और पोटास कंद को बड़ा बनाने में मदद करता है। तो मुख्य रूप से इन तीनों तत्वों की पूर्ति आपको करना होती है। बहुत से किसान बुआई के समय ही इन तीनों तत्वों की पूर्ति कर देते हैं, लेकिन फसल की शुरुआती स्टेज में अगर आप इन तीनों तत्वों की पूर्ति कर दें तो इससे काफ़ी फ़ायदा मिलता है और फसल का विकास भी बेहतर तरीके से होता है। तो इन तत्वों की पूर्ति के लिए जब आलू की फसल 35 से 40 दिन के आसपास होती है, ध्यान से सुनिए किसान भाइयों की जब आलू की फसल 35 से 40 दिन के आसपास होती है, उस समय आलू में आपको NPK 19 19 19, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की मात्रा पाई जाती है, पानी में घुलनशील खाद NPK 19 19 19 का आपको एक किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से 150 से 200 लीटर पानी में घोल बनाकर एक एकड़ में स्प्रे करना है।
जिससे क्या होगा कि आलू में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति हो जाएगी, जिससे आलू का पौधा शुरुआत में अच्छे से विकास करेगा, पौधे की जड़ों का विकास भी अच्छे से होगा। उसके बाद जब कंद बनना शुरू होगा तो कंद भी बेहतर तरीके से ग्रोथ और बेहतर तरीके से विकास करेगा। तो अगर आप एन पी के उन्नीस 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 का प्रयोग करते हैं तो इससे आलू की फसल में कई सारे फ़ायदे देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार से आप अगर यह काम कर लेते हैं तो कई सारे फ़ायदे आपको मिल जाते हैं। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक अपने किसान भाइयों के पास शेयर करें। धन्यवाद। जय किसान।